Friend welcome back to my YouTube channel Gyan tech series. Friend आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने फ़ोन पर My11 Circle app use करते हैं और प्ले स्टोर पर जाकर my eleven circle app को अपडेट कर रहे हैं, लेकिन आपका My11 Circle app update नहीं हो रहा है, तो आपको अपने my eleven circle app की अपडेट होने की प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे, आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ। बस आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखें, तभी आप अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, फिक्स कर पाएंगे। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसे आप अपने मोबाइल के प्ले स्टोर पर जाकर my eleven circle update करते हैं ऐप को, लेकिन अपडेट नहीं हो रहा है, इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स पर जाना है। अब आपके फ़ोन में जितनी भी सेटिंग्स हैं आपके सामने ओपन होके आ जाएंगी। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, ऐप्स पर क्लिक करेंगे। अब आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स इंस्टॉल हैं सभी ऐप्स यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा गूगल प्ले स्टोर, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद नीचे स्टोरेज पर क्लिक करेंगे। नीचे लिखा है लेफ्ट साइड पर क्लियर डाटा, बगल में लिखा है क्लियर कैसे, क्लियर कैसे में क्लिक करेंगे। इससे आपके गूगल प्ले स्टोर की जितनी भी टेम्परेरी फाइलें हैं वो क्लियर हो जाएंगी। इतना करने के बाद नीचे लिखा है फोर्स स्टॉप, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ लिखा है if you force stop an app it may cause error, इसके बाद ओके करेंगे। इतना करने के बाद अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करेंगे। रिस्टार्ट करने के बाद एक बार अपने फ़ोन के नेट को चेक करना कि आपका नेट बैलेंस है या नेट चल रहा है। इसके बाद प्ले स्टोर पर वापस जाएंगे, My11 Circle app search करेंगे और जैसे अपडेट करेंगे आपका ऐप सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।